नमस्कार दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का PathFinder पर। दोस्तों, आपको इस टेलीग्राम चैनल पर अगर आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाई गई जितने भी लेक्चर्स हैं उनके पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे और साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है जहां पर यदि आप मुझसे जुड़ें तो मेरे द्वारा बनाए गए जितने भी फ्री Special Classes हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको वक्त के साथ मिलती रहेंगी, तो वहां पर फॉलो करना ना भूलें। तो दोस्तों, आपको मालूम ही होगा प्रधानमंत्री ने रिसेंटली 15 अगस्त पर लाल किले से एक घोषणा की। इस घोषणा के तहत अगर आप देखें तो उन्होंने कहा है कि जितने भी राइस डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं सरकार के द्वारा अलग अलग गवर्नमेंट स्कीम्स के थ्रू, फिर वो चाहे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो, फिर वो चाहे मिड डे मील हो, तो 2024 तक नॉर्मल राइस नहीं डिस्ट्रीब्यूट होंगे। कैसे राइस डिस्ट्रीब्यूट होंगे? फोर्टिफाइड। तो इससे क्या होगा, जो हमारी मैल न्यूट्रिशन के खिलाफ युद्ध चल रही है उसमें हम थोड़े बेहतर पोजीशन पर आ जाएंगे। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स डिफिशियंसी जो कि पुअर चिल्ड्रन के ग्रोथ को इफेक्ट करती है उससे हम बेहतर लड़ पाएंगे। तो आइए दोस्तों जानते हैं ऐसी स्कीम क्या और कोई है। तो ऑलरेडी एक स्कीम ऐसी चल रही है, fortification of rice and its distribution under the public distribution system. तो ये दोस्तों एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड पायलट स्कीम है जिसकी बजट आउटले करीबन 175 करोड़ या फिर 174.6 करोड़ है। इसके तहत दोस्तों 130 lakh metric ton of rice को 112 स्पेशली आइडेंटिफाइड एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में प्रोवाइड किया जा रहा है। तो ये rice, PDS, mid day meal, integrated child development services, इन सारे स्कीम के थ्रू जो भी चावल जा रहा है वो ऐसा ही फोर्टिफाइड है। तो इस अनाउंसमेंट का क्या मतलब है दोस्तों कि 2024 तक सारा का सारा राइस फोर्टिफाई हो जाएगा, तो सरकार को क्या करना है? तो इसके लिए दोस्तों हमें अपनी फोर्टिफिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर स्केल अप करनी होगी। तो अगर सिर्फ पीडीएस के द्वारा जो राइस डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं तो उसको ही अगर हमें रीच करना है तो 350 lakh metric ton of rice को अब एनुअली फोर्टिफाई करना होगा। इसके सिवा additional 31 lakh metric ton of rice को फोर्टिफाई करना होगा जब हम integrated child development services, mid day meal के तहत 8.5 करोड़ बेनिफिशियरीज को मीट करेंगे आईसीडीएस में और 10.4 crore beneficiaries under mid day meal, यानी in total 381 lakh metric ton of rice को हमें फोर्टिफाई करना होगा। तो दोस्तों मतलब क्या है फोर्टिफिकेशन का? तो मुझे मालूम है आपके मन में ये सवाल है, तो आपको बता देता हूं। फोर्टिफिकेशन अगर हम देखें तो WHO की डेफिनेशन है, फोर्टिफिकेशन का मतलब है एसेंशियल माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स, मिनरल की जो जो रेशियो है, जो कंटेंट है, उसको इंक्रीज कर देना खाद्य पदार्थ में। इससे क्या होगा, उस खाद्य पदार्थ की न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज कर जाएगी और पब्लिक हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे मिनिमल कॉस्ट में। तो वैसे ही आप देख सकते हैं राइस में आप बाहर से बहुत सारे विटामिन एंड मिनरल्स डाल सकते हैं, जैसे आयरन डाल सकते हैं, vitamin B six, vitamin A, vitamin B one, zinc, vitamin B three, vitamin B nine, vitamin B twelve वगैरह आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो भारत में राइस अब पांचवा आइटम हो जाएगा जिसको गवर्नमेंट फोर्टिफाई करने के लिए एक स्पेशल पुश देने वाली है। Already salt, edible oil, milk and wheat को फोर्टिफाई किया जाया जा रहा है।
तो इसका बेनिफिट क्या है? तो दोस्तों अगर आप देखें तो माइक्रो न्यूट्रिएंट मैल न्यूट्रिशन यानी माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी, विटामिन एंड मिनरल्स की शॉर्टेज, तो इससे लोग जब इफेक्ट होते हैं तो कोई क्रिटिकल सिम्टम्स नहीं आता, कोई क्लिनिकल सिम्टम्स शॉर्ट टर्म में शो नहीं होते, लेकिन लॉन्ग लास्टिंग कंसीक्वेंस होता है, यानी ये आपके अंदर छुपा हुआ हंगर है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, hidden hunger. तो hidden hunger अगर हम देखें दोस्तों तो इससे क्या होगा लॉन्ग टर्म में, वो व्यक्ति जो कि अपने ग्रोइंग स्टेज में hidden hunger से गुजरे हैं वो इन्फेक्शियस डिजीज से इन्फेक्ट हो जाएं, काफी वल्नरेबल हो जाएंगे, उनकी इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज होती है, कमजोर होती है। इसके सिवा उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट कम होता है, फिजिकल डेवलपमेंट भी हैम्पर्ड होता है, प्रोडक्टिविटी भी अगर उन वर्कफोर्स की देखें तो डिक्रीज कर जाएगी और प्रीमैच्योर डेथ के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। भारत की बात करें दोस्तों तो 60% ऑफ वर्ल्ड के जो एनीमिक प्री स्कूल चिल्ड्रन हैं वो भारत में ही रहते हैं। वैसे ही 50% of anaemic pregnant women India में है और quarter of anaemic men India में ही है। अगर टोटल पॉपुलेशन की बात करें दुनिया की तो आयरन डिफिशियंसी अनीमिया वर्ल्ड के आधा अनीमिया का केसेस इंडिया में ही देखने मिलता है। इसके सिवा इससे हमारे आईक्यू में बच्चों के 8 पॉइंट्स कम आईक्यू डेवलप हो पा रहा है बिकॉज ऑफ hidden hunger. इससे एस्टिमेट किया जाता है करीबन 1% जीडीपी का लॉस भी हमें देखना पड़ रहा है। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर हम नेशनल न्यूट्रिशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट की बात करें तो उन्होंने कहा है कि 50% of the population across any age group, 50% से भी कम उनके जो रिकमेंडेड डाइटरी नीड्स हैं आयरन के, जिंक के, विटामिन ए के, फॉलिएट के, विटामिन बी के, वो कम है, यानी वो बस लेस देन 50% of dietary needs meet कर रहे हैं, यानी किसी प्रकार के hidden hunger से गुजर रहे हैं। ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन ने भी एक डेटा सामने रखा है, उनके रिसर्च के द्वारा यह कहा जा रहा है कि यदि भारत एक डॉलर बस न्यूट्रिशनल इंटरवेंशन में, इस प्रकार के न्यूट्रिशनल रैंप अप में, इंक्रीज में लगाए तो उसका रिटर्न 34.1 से 38.6 डॉलर्स बन के आएगा। दुनिया के बाकी देशों में ये रफली 10-12 डॉलर का ही एवरेज है, 12 से 14 डॉलर का एवरेज है, यानी इंडिया में 3 गुना ज्यादा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है। तो ये बहुत फायदे का सौदा है, देश को इस प्रकार के न्यूट्रिशनल ड्राइव में, फोर्टिफिकेशन में पैसे खर्च करने चाहिए। तो राइस को कैसे फोर्टिफाई किया जाए? तो एफएसएसएआई के जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो नॉर्म्स हैं, उनके तहत एक केजी ऑफ फोर्टिफाइड राइस में कम से कम 28 से 42.5 mg of iron होना चाहिए, 75 to 125 mg folic acid होना चाहिए एंड 0.75 to 1.25 mg vitamin B12 का होना चाहिए। तो दोस्तों नॉर्मली आपको मालूम है पैडी है, पैडी को डीहस्किंग करते हैं तो ये जो मिला ये ब्राउन राइस मिलता है और उसके बाद फाइनली हमें ये व्हाइट राइस मिलता है। तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों, मिलिंग एंड पॉलिशिंग ऑपरेशन। तो ये finally milled and polished white rice आपको यहां पर देखने मिल रहा है। लेकिन इस मिलिंग एंड पॉलिशिंग के दौरान भले वो ग्रेन देखने में बहुत सुंदर होता है, टेस्ट भी अच्छा करता है क्योंकि फाइबर कम होता है, पर दोस्तों इस मिल्ड व्हाइट राइस की बात करें तो इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बहुत कम होते हैं क्योंकि आपने न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट रिच जो बाहरी कवरिंग है, जो सुपरफिशियल लेयर है, वो आपने रिमूव कर दिया है। तो इसीलिए आप देखें तो ब्राउन राइस काफी ज्यादा हेल्थ कॉन्शियस लोग कंज्यूम करते हैं, भले टेस्ट खराब होता है लेकिन हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होता है। तो राइस को हम दो प्रकार से मुख्यतः फोर्टिफाई कर सकते हैं। एक तरीका क्या है, नॉर्मल राइस लिया, पॉलिश्ड राइस है, व्हाइट राइस है, उसमें क्या करें, iron, folic acid, B complex vitamin, vitamin A, zinc, जो भी विटामिन मिनरल ऐड करना है उसको पाउडर को स्प्रिंकल कर दे और वो ग्रेन्स में जाके चिपक जाएंगे। दूसरा तरीका है कि आप स्प्रे कर दे राइस ग्रेन पर। इसके सिवा अन्य तरीका एक है, वो है दोस्तों कि आप क्या करें कि ये नॉर्मल राइस है, राइस के जो टूटे हुए दाने थे, ब्रोकन राइस ग्रेन थे, उसको आपने पिस दिया और आपने राइस का आटा बना दिया, राइस फ्लोर बना दिया। इस राइस फ्लोर में क्या किया आपने, ये पाउडर वगैरह इसको अच्छे से इसमें डाल के मिक्स कर दिया हाई रेशियो में, vitamin A, zinc, iron, B three, B nine, B twelve, E, D, zinc, जो भी डालना है वो विटामिन मिनरल आपने डाल दिया। और उसके बाद आपने इस होल ग्रेन राइस के साथ इसको आपने इस पिसे हुए आटे को आपने राइस का ही आकार में फिर बदल दिया और ये राइस के जो ग्रेन्स हैं इसको कहेंगे फोर्टिफाइड कर्नल। ये फोर्टिफाइड कर्नल राइस के ही शेप के हैं और किसमें रिच हैं, इन मिनरल्स में रिच हैं। फिर आप इसको क्या करें, वन इस टू फिफ्टी से वन इस टू टू हंड्रेड के रेशियो में, आइडियल रेशियो वन इस टू हंड्रेड है, वन इस टू हंड्रेड के रेशियो में मिक्स कर दें, यानी ब्लेंड कर दें। यानी क्या करें, ये नॉर्मल होल ग्रेन राइस के साथ इस फोर्टिफाइड कर्नल को वन इस टू हंड्रेड के रेशियो में मिक्स कर दें। यानी आप अगर देखें तो हर सौ दाने में एक दाना, होल ग्रेन राइस के दाने में एक दाना एक्सट्रूडेड फोर्टिफाइड कर्नल का हो, जो कि rich in vitamin and mineral हो। दोस्तों आपको जैसा बताया मैंने, Rice fortification 2019 में इंट्रोड्यूस किया गया है, एडिबल ऑयल 2018 में, वीट 2018 में, मिल्क 2017 में। तो काफी पुराना सिस्टम है और अब इसको एक नया पुश मिलने वाला है। पर दोस्तों कुछ चैलेंजेस भी हैं Rice fortification के। पहला आप अगर देखें तो शेल्फ लाइफ कही जाती है थोड़ी कम है, तीन महीने से दो साल की हो सकती है, आइडियली छह महीने के बीच में भी आप देखें एटलीस्ट छह महीना तो शेल्फ लाइफ होता है। छह महीने के बाद इन फोर्टिफाइड राइस की जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो डिक्रीज करनी शुरू हो जाती है, यानी छह महीने में ही खपत कर लेना है, इसको फोर्टिफाई करते ही कंज्यूम कर लेना है। दूसरा आप देखें तो हाई कॉस्ट है, एक टन Rice fortification का कॉस्ट है पांच सौ रुपया, तो वो खर्चा भी हमें करना होगा। दूसरा दोस्तों आप अगर देखें तो जो फोर्टिफाइड राइस है, टेस्ट में, स्मेल में, एरोमा में, हर चीज में एग्जैक्टली नॉर्मल राइस जैसा है। तो एक तरफ तो इससे इसकी एक्सेप्टेंस बहुत ज्यादा है, इसको लोग कंज्यूम करेंगे क्योंकि उनके डाइटरी हैबिट्स में कोई चेंज नहीं हो रहा। वहीं दूसरी तरफ आप फर्क कैसे करेंगे कि ये राइस नॉर्मल है या फोर्टिफाइड है? ऐसा भी तो हो सकता है कि फोर्टिफाइड राइस के नाम पे नॉर्मल राइस पुश कर दिया जाए। तो इसीलिए एफएसएसएआई को रेगुलर टेस्टिंग करनी होगी, जगह जगह पे जाके टेस्ट करके सर्टिफाई करते रहना होगा। तो ये भी एक नया, एक कह सकते हैं एक नई रिस्पॉन्सिबिलिटी एफएसएसएआई के ऊपर आ जाएगी। इसके सिवा दोस्तों राइस मिल में नया इन्वेस्टमेंट करना होगा क्योंकि उनको ब्लेंडिंग मशीन्स प्रोवाइड करना होगा, तो इस वजह से ये भी काफी खर्चा एक देखने मिलेगा। तो इसमें एक तरफ हो सकता है कुछ लोगों ने इशारा किया कि कार्टेलाइजेशन ना हो जाए, इन मिल्स के पास, कुछ लिमिटेड मिल्स के पास ही ऐसी मशीन हो तो छोटे मिल्स का क्या होगा। तो ये सब चैलेंजेस भी हैं, पर दोस्तों ओवरऑल हम देखें तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है एंड स्पेशली इस ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन की रिसर्च हमें बताती है कि ये स्टेप मच नीडेड है एंड ये स्टेप लेने का यही सबसे आइडियल टाइम है। तो दोस्तों जब भी Unacademy आए यूज कोड KC10, क्योंकि इससे आपको सिर्फ टेन परसेंट ऑफ नहीं मिलेगा, आपको मेरे द्वारा best mentorship, direct hand holding, best notes मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional को कवर करेगी। तो इस लेक्चर को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें एंड PathFinder चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आपको बताना चाहूंगा Unacademy में दोस्तों अगर आप देखें तो इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो इनके द्वारा बनाया गया ढेर सारा कोर्स ये सब आपको अवेलेबल हो जाएगा एंड सिर्फ सिक्सटी डेज बच रहे हैं तो नया सब आप देख सकते हैं नया कोर्स हमने स्टार्ट किया है, 45 डे क्रैश कोर्स है प्रीलिम्स के लिए। वैसे ही ये इंग्लिश में भी है और बाईलिंगुअल भाषा में भी है एंड दो मंथ की सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल है। इसी के ध्यान में रखते हुए बस पंद्रह हजार रुपए में है, तो आप इसका भी एनरोल कर सकते हैं। इसके सिवा बहुत जबरदस्त ऑफर चल रहे हैं अठारह अगस्त तक। तो दोस्तों आपको बता दूं इसके तहत जीएस ऑप्शनल दोनों सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा, एक साल का मिलेगा। इस सब्सक्रिप्शन में आपको जो एक साल की सब्सक्रिप्शन है वो मेंस दो हज़ार बाईस तक वैलिड होगी एंड दो साल की मेंस दो हज़ार तेईस तक। साथ साथ आपको दोस्तों बता देना चाहूंगा जीएस एंड ऑप्शनल दोनों की कीमत कितनी होगी, बस forty nine thousand six hundred seventy nine rupees. इतना ही नहीं, आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिलेगी, ऑप्शनल की 21 test, 16 sectional, 5 full length, answer writing, subjective test होगी और 80 टेस्ट आपको दोस्तों जीएस की मिलेगी, 50 प्रीलिम्स की, 30 मेंस की, एंड ये सब आपको मिलने वाला है बस इसी के तहत। तो बस 18 अगस्त तक टाइम है, ये फ्रीडम सेल चल रहा है दोस्तों, जल्दी खत्म हो जाएगा, तो इसका फायदा उठाएं एंड KC10 code का इस्तेमाल करें। क्यों? क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आप बस कोड इस्तेमाल करके मुझसे संपर्क करें तो मैं आपका मेंटर भी असाइन हो जाऊंगा, मैं ही आपका मेंटर रहूंगा। अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन भी लेते हैं एक साल या उससे अधिक की, तो बस मुझसे संपर्क करें। इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं 18 अगस्त से, नए बैचेस और आने वाले हैं, तो बस कुछ दिन बच रहा है। UPSC ड्रीम है दोस्तों, हम लोन भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो नीचे लिंक दिया गया है, लोन का इस्तेमाल करें। KC10 code उसमें इस्तेमाल करेंगे जब आपको फॉर्म भरना होगा, एजुकेटर का नेम Kinjal Choudhary यूज करेंगे। और अगर आप सिर्फ प्लस सब्सक्रिप्शन लें तो 2 साल की है 64,800 की, 2 साल की आइकनिक सब्सक्रिप्शन की कीमत है 1,04,175 रुपए। ये सारे कोड, ये सब कीमतें तब है जब आप KC10 code का इस्तेमाल करें। पर दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, अगर आप आइकनिक सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो बस 1800 रुपए और देके आपको ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन भी एड ऑन हो जाएगा। तो मेंटरशिप वीक है तो उसके तहत आपको ये भी मिलेगा। ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन बाकी दोस्तों आपको बता देता हूं, एक साल की कीमत है 24,750 रुपए, जो कि इस वक्त बहुत कम रेट में जीएस एंड ऑप्शनल कॉम्बो आपको मिल रहा है। इसके सिवा तमिल बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, फर्स्ट टाइम एवर है, 18 अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं, तो इसका हिस्सा बने। एंड 18 अगस्त से नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, तो ये भी आप जरूर देखें। और फ्री टेस्ट सीरीज है, KC10 code का इस्तेमाल करें और इसका हिस्सा बने। Thank you so much for joining, have a great day.